दारू पीने से क्या असर होता है? आज के समय में दारू पीने का क्रेज 20-25 उम्र के लड़कों में बहुत तेजी से बढ़ रहा है. दारू पीने से व्यक्ती का शरीर बहुत खराब होता है तथा वह समाज की नजरों में भी अपने को गिरा हुआ महसूस करता है. पहले तो व्यक्ती दारू शौक के लिए पीता है, लेकिन एक दिन यही शौक उसकी आदत बन जाती है तथा कई बीमारियों को जन देती है. एक बार इसकी आदत पर जाने पर इसे छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है. दारू शरीर को अंदर से खोखला बना देती है. दारू पीने के शुरू के 10 मिनट में दारू के हॉमोन और टॉक्सिन शरीर के अंदर फैलते हैं तथा व्यक्ती को पसीने आने लगते हैं. 20 मिनट पश्चात दारू पूरे खून में फैल जाती है और व्यक्ति को थोड़ा थोड़ा नशा आने लगता है 45 सेकंड पचास मिनट बाद एलकोहल लीवर पर जमने लगता है और लीवर सुखने लगता है व्यक्ति को प्यास अधिक लगने लगती है तथा इन्हें समय पानी नहीं दिया जाए तो यह तड़पने लगते हैं समय व्यक्ति फुल नशे में होता है तथा उन्हें यूरिन जाने की जरूरत पड़ती है यूरिन जाने के बाद नशा कम होने लगता है दारू पीने के बाद में व्यक्ति अपनी हकीकत बताना शुरू करता है दिमाग पर कंट्रोल नहीं रख पाता है जिससे कई व्यक्ति उस व्यक्ति से ग्रिना करने लग जाते हैं इस प्रकार दारू स्वास्थे के लिए हानिका रख है कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो जरूर बताए और आगे भी ऐसी वीडियो सबसे पहले प्राप्त करने के लिए अभी सब्सक्राइब करें